नमस्कार स्टूडेंट, मैं हूं पूजा चौधरी और स्वागत है आपका मेरे channel computer class with extra knowledge में। तो स्टूडेंट, आज की वीडियो में हम Paragraph Tag को समझने वाले हैं। Paragraph Tag किस तरीके से काम करता है और Paragraph Tag का हमारे वेब पेज में क्या काम होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो Paragraph Tag यूज़ करने के लिए हमने यहाँ पे कुछ अपने बेसिक टैग जो है वो पहले से लिख रखे हैं, जैसे एच टी एम एल है, टाइटल, बॉडी, क्योंकि मैं आपको पहले ही हमने यहाँ पे प्रैक्टिकल वीडियो में हमने ये बात कर चुके हैं कि जब भी आप कोई वेब पेज बनाएंगे तो आपको ये बेसिक टैग जो है वो ज़रूर लिखने होंगे। तो मैंने यहाँ पहले से इन टैग को लिख रखा है। अब यहाँ पे Paragraph Tag पहले काम कैसे करता है ये देख लेते हैं आप यहाँ पे कि Paragraph Tag का काम क्या होता है। तो यहाँ पर हम अपने ब्राउज़र पे आते हैं। ब्राउज़र में यहाँ पे क्या है, हम अपने ब्राउज़र पे आते हैं और ब्राउज़र में आपको एक छोटा फॉर्मेट दिखा देती हूँ। जैसे यहाँ पे ये लिखा हुआ है H T M L is very easy language, और यहाँ पर मैंने इनकी दो लाइनें लिखी हुई हैं और दो लाइनें जो हमने लिखी हुई हैं ये आप देख रहे हो कि ये जो सेकंड लाइन है वो ऑटोमेटिक एंटर करके यहाँ पे आई हुई है। तो बेसिकली जो पैराग्राफ हमारा होता है उसका काम यही होता है कि आप अपने वेब पेज पर अगर कोई भी टेक्स्ट जो है वो अगली लाइन पर लिखना चाहते हैं, पैराग्राफ बनाना चाहते हैं, तो उनके लिए हम यहाँ पे Paragraph Tag का यूज़ करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे काम करता है ये। यहाँ पर Paragraph Tag हम बॉडी टैग के अंदर ही देते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो Paragraph Tag होता है वो पी से डिफाइन होता है। जैसे अगर मैं यहाँ पर मैंने ये कहा कि मुझे भी यहाँ पर जो है वो लिखना है, मान लेते हैं हम वही फॉर्मेट बना लेते हैं, हमने यहाँ पे लिखा है H T M L is very easy language. और यहाँ पर अब अगर आप इस तरीके से मान लेते हैं कि मैंने ये यहाँ पैराग्राफ का टैग नहीं लगाया और मैंने इसको सिंपल लिख दिया, जैसे सेम हमने इसको किया कॉपी इस टेक्स्ट को और हमने जो अपना ये टेक्स्ट है यहाँ पर एंटर करके खुद से लिख दिया। याद रखिएगा एक चीज़, सबसे पहले जनरली एच टी एम एल एक ऐसी लैंग्वेज है जहाँ पर आपको ये पैराग्राफ एंटर कराने के लिए, पैराग्राफ के फॉर्मेट में लिखने के लिए, ये सारी चीज़ों के लिए टैग बने होते हैं। अगर आप नॉर्मल ऐसे काम करोगे तो नहीं होगा। जैसे चलिए हम देख लेते हैं ये कर रहा है या नहीं काम। तो हमने यहाँ पे फाइल पे आके सेव किया, सेव करके हमने इसको नाम दे दिया पैरा डॉट एच टी एम एल। हमने इसका नाम दे दिया para dot H T M L. ये हमारी डेस्कटॉप पे ये फाइल सेव किया और चलिए हमारी फाइल ब्राउज़र पे इसको खोल लेते हैं। हम यहाँ पे, हमने यहाँ पे ओपन करके ब्राउज़र पे आई, देखिए यहाँ पे मेरी फाइल खुल गई Paragraph Tag के नाम से। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है वही जो मैंने दिया हुआ है, H T M L is a very easy language. और यहाँ पे मैंने जो सेकंड टाइम आप देख रहे हो ना, मैंने यहाँ पे नोटपैड में एंटर करके दिया था, बट जो हमारे ब्राउज़र में है वो तो एंटर करके नहीं दिख रहा। इसलिए नहीं दिख रहा है कि आपको अगर यहाँ पे उसी तरीके से लिखना है जैसे मैंने आपको भी दिखाया था, तो उसके लिए हमें यहाँ पे Paragraph Tag का यूज़ करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे नोटपैड पे अपने वापस आ जाइए। अब पैराग्राफ आपको, आप ये चाहते हो कि दोनों जो हमारे, जो पैरा, ये हमारी लाइनें हैं ये अलग-अलग पैराग्राफ हैं, तो सबसे पहले आपको टेक्स्ट से पहले यहाँ पे लगाना होगा P tag, P for paragraph tag. हम ये चाहते हैं जो हमारी पहली लाइन है ये एक पैराग्राफ है। अब अगर आप इतना लिखकर, हो सकता है कि आपने यहाँ पे लास्ट में आकर यहाँ पे पैराग्राफ को बंद कर दिया, तो ये कंटेनर टैग है यहाँ पे। तो हमने इसको सेव किया, अपने ब्राउज़र पर अगेन गए और रिफ़्रेश कर लिया। यहाँ पे कुछ नहीं हुआ, इसलिए नहीं हुआ स्टूडेंट, मैंने अभी सिर्फ ये जो दोनों पैराग्राफ हैं ये मैंने एक ही बना दिए, लेकिन मुझे अलग-अलग बनाना चाहिए था इनको अगर मैं अगली लाइन पर लेना चाहूँ तो। तो मैंने यहाँ पर इसका पैराग्राफ का टैग इधर बंद किया और ये अगली लाइन जो है इसके लिए मैंने यहीं पर पैराग्राफ का टैब लगा दिया, सेव किया और ब्राउज़र पर गए, रिफ़्रेश कर दिया। देखिए आ गया यहाँ पे, यहाँ पे लिख कर आ गया, जो हमने जो भी दिया था वो नेक्स्ट लाइन में आ गया। अगर आप ये काम अगेन करना चाहो, आपने कहा कि मुझे यहाँ पे पैराग्राफ ये एक और नीचे लेना है, तो सेम फिर से आपको ऐसे ही देना पड़ेगा। मैंने इधर कॉपी पेस्ट किया, यहाँ पर हम रिफ़्रेश करके देखते हैं, ये देखिए आ गए तीनों इस तरीके से। तो अगली बेसिकली नया पैराग्राफ बनाने के लिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम Paragraph Tag का यूज़ करते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपको पैराग्राफ के साथ ही मिलते हैं अलाइन। अलाइन क्या होते हैं? अलाइन होते हैं कि आपका जो टेक्स्ट है वो आपको वेब पेज पर कहाँ चाहिए। मानी मीन यहाँ पे जो हमारा टेक्स्ट आ रहा है, आप देख रहे हैं कि ये हमारा टेक्स्ट लेफ्ट साइड पे आ रहा है, लेकिन मैं चाहूँ कि मुझे यहाँ पे इसको बीच में लेके आना है या मुझे इसको राइट साइड पे लेके आना है, जस्टिफाई में लगाना है, तो उनके लिए क्या करते हैं हम यहाँ पे, उनके लिए हमारे पैराग्राफ के अंदर ही टैग होते हैं, पैराग्राफ के अंदर ही हम यहाँ पे यूज़ करते हैं पी अलाइन, क्योंकि हम ये बता रहे हैं कि मेरा ये जो टेक्स्ट है ये मुझे कहाँ पे चाहिए, ये मुझे चाहिए है सेंटर में चाहिए यहाँ पे। और हमने इसको फाइल पर आकर सेव करा दिया, ब्राउज़र पर जाकर रिफ़्रेश कर दिया, तो आप देखेंगे जो यहाँ पर हमारा जो थर्ड वाला लाइन था वो कहाँ आ गया, यहाँ पे बीच में, क्योंकि मैंने सिर्फ थर्ड वाले पर ही यहाँ पे अलाइन लगाया हुआ था। क्या लगाया हुआ था? सेंटर। चलिए एक काम करते हैं, लेफ्ट को लेफ्ट रहने देते हैं, हम यहाँ पे, हमने यहाँ पे दे दिया, याद रखिएगा यहाँ डिफ़ॉल्ट अलाइन जो होता है वो लेफ्ट ही होता है। यहाँ पर हमने इसको दे दिया राइट, सेव कराया और उसके बाद हम अपने ब्राउज़र पर एफ फाइव किया, देखिए ये वाला सेकंड वाला कहाँ आ रहा है, ये आ रहा है राइट साइड पे। उसके बाद यहाँ पर हमारा एक जस्टिफाई लाइन और होता है, अगर आप चाहो तो ये सभी को जस्टिफाई भी कर सकते हो। जैसे हमने यहाँ पर ये टेक्स्ट हटाया, इसको हमने और ये भी हटाया हमने, हम ये चाहते हैं ये पूरा का पूरा जो टैग है ये हो जाए जस्टिफाई। जस्टिफाई का मतलब है कि पूरा ये जो टेक्स्ट आपको दिखेगा वो एक बराबर दिखेगा। तो यहाँ पे हमने जस्टिफाई लगाया और चलिए ये पैराग्राफ हटा देती हूँ मैं, इनको मैंने ये जी मैंने हटाया और हम इसको कर लेते हैं कॉपी, इधर कर लेते हैं पेस्ट। ठीक है, मैंने इसको सेव किया, और F5 कर दिया। ये देखिए, यहाँ पे इस तरीके से आ रहा है। अगर मैं मान लो यहाँ पे अलाइन हटा देती तो क्या होता? चलिए यहाँ पे हम अलाइन हटा के भी देख लेते हैं। हमने अलाइन हटाया और इधर पर आकर हमने नॉर्मली कर लिया। तो देखिए, आपको ये लाइन जो है ये यहाँ पे इज़ जो है वो यहाँ लिखा हुआ है। अगर मैं यही इसको जस्टिफाई कर दूँ तो ये बिल्कुल बराबर हो जाता है। तो इस तरीके से हम पैराग्राफ जो हमारा टैग है, पैराग्राफ का टैग हम यूज़ करते हैं। पैराग्राफ के अंदर हम अलाइनमेंट लगा लेते हैं, लेफ्ट राइट सेंटर जस्टिफाई। तो आप सभी भी इन टैग को यूज़ करके देखिए। नेक्स्ट वीडियो में जो है वो हम कुछ और टैग्स के बारे में बात करते हैं।